नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Agristudy पे। आज हम बात करेंगे Food Safety Officer जॉब के बारे में। खाद्य निरीक्षक या फिर Food Safety Officer के qualification, age limit, selection method, salary और कौन से सब्जेक्ट पढ़ना है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। Food Safety Officer एक स्टेट लेवल जॉब है जो स्टेट का पीएससी यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन उसका रिक्रूटमेंट करवाता है। हर साल हर एक स्टेट में लगभग इसका नोटिफिकेशन आ ही जाता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जॉब है। इसमें अच्छा सैलरी भी मिलता है और रिस्पेक्ट भी मिलता है। तो बहुत सारे बीएससी एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स इस जॉब का एग्ज़ाम देते हैं। जान लेते हैं इस एग्ज़ाम का एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या होता है। मैं जैसा कि बता चुका हूँ कि स्टेट लेवल जॉब है तो स्टेट टू स्टेट इसका इसका क्वालिफिकेशन थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। आ, मैं एक अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ जो लगभग हर एक स्टेट के लिए सिमिलर होता है। क्या क्या होता है? Food technology, dairy technology, home science, biotechnology, agriculture science या फिर वेटरनरी साइंस में बीएससी या फिर बीटेक डिग्री आपके पास होना चाहिए कोई भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, मतलब यूजीसी या फिर आईसीएआर मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपका डिग्री होना चाहिए। इसके अलावा और भी बहुत सारे सब्जेक्ट में जैसे कि ऑयल टेक्नोलॉजी यानी कि एडिबल ऑयल टेक्नोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री, माइक्रोबायोलॉजी, मेडिसिन में अगर आपके पास डिग्री है तो भी आप एग्ज़ाम के लिए बैठ सकते हैं। आपके पास मास्टर्स डिग्री है केमिस्ट्री में कोई रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से तो भी आप एग्ज़ाम दे पाएंगे। और साइंटिस्ट के पोस्ट के लिए पीएचडी माइक्रोबायोलॉजी के फील्ड में रिक्वायर्ड होता है। तो ये था एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करके हमारे साथ जुड़े रहिए। तो इसके आगे देखते हैं क्या होता है एज लिमिट। बाकी अदर क्वालिफिकेशन की तरह ये भी स्टेट टू स्टेट थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। इसका मिनिमम एज लिमिट मतलब लगभग हर स्टेट के लिए 18 टू 21 के बीच में रहता है और मैक्सिमम 40 से 42 के बीच में रहता है। इसमें जो स्टेट जो स्टेट होता है उसी स्टेट का जो गवर्नमेंट रूल होता है उसके हिसाब से age relaxation S C S T O B C को दिया जाता है। इसके आगे हम बात करेंगे जॉब ड्यूटी और वर्क टाइप क्या होता है, मतलब काम क्या करना पड़ता है एक fso ऑफिसर को। Take sample of food product, seizing hazardous food product, inspection of food product, issuing notification for hazardous food products. इसका क्या मतलब है? खाने का जांच करना और कोई खाना अगर बहुत ही हैजार्डस होता है तो उसका उसको सीज कर लेना और जहाँ पे खाना बनाया जाता है उस एरिया का जांच पड़ताल करना होता है उनका काम। अब हम बात करते हैं इस जॉब का एग्जाम पैटर्न क्या रहता है।
जो Food Safety Officer होता है इसका एग्ज़ाम स्टेट लेवल होता है, तो state to state exam pattern थोड़ा बहुत वेरी करता है, लेकिन जो बेसिक एग्ज़ाम स्ट्रक्चर होता है वो सबके लिए सेम होता है। प्रिलिमिनरी रिटन एग्ज़ाम जो एमसीक्यू टाइप का होता है, उसके बाद एक मेंस यानी कि रिटन एग्ज़ाम, ये भी कन्वेंशनल टाइप का होता है, और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू यानी कि पर्सनालिटी टेस्ट किया जाता है। जो लोग पहला प्रिलिमिनरी क्वालिफाई करते हैं उनको मेंस के लिए, और मेंस जो क्वालिफाई करते हैं उनको इंटरव्यू में बुलाया जाता है। ये बेसिक स्ट्रक्चर फॉलो करके लगभग हर एक स्टेट में एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। अब हम बात करते हैं मेंस के क्या-क्या सब्जेक्ट रहता है। क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बहुत सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट में से, जैसे कि agriculture, chemistry, engineering, forestry, horticulture, physics, environmental science, geology, mathematics, statistics, zoology etcetera. Food science से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये आपको अच्छे से पढ़ना होगा। अब हम बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपको सैलरी कितना मिलेगा। ये पे बैंड थ्री वाला जॉब होता है, लगभग हर एक स्टेट में फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड के बीच में सैलरी दिया जाता है। तो thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, और ये दोस्तों के साथ शेयर करिए। और भी बहुत सारे वीडियोस जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए।